NEET 2024 में रिजर्वेशन का सिस्टम क्या रहेगा मेडिकल कॉलेजेस में सिलेक्शन के लिए, डिफरेंट कैटेगरीज के स्टूडेंट्स का, OBC, SC, ST, freedom fighter और इसके अलावा सैनिक, साथ ही साथ जो जम्मू कश्मीर माइग्रेंट्स हैं, इनके अलावा जो गर्ल्स का reservation system क्या होता है, ऑल इंडिया कोटा को लेकर प्लस दिल्ली का जो reservation system है उसको लेकर Medica Wing की ओर से एक वीडियो पहले ही रिलीज की जा चुकी है और उसी सीक्वेंस में आज हम लोग बात करेंगे Uttar pradesh और बिहार। ये दो स्टेट नॉर्थ के दो स्टेट हैं, UP और बिहार में क्या है reservation system, किन किन कैंडिडेट्स को और किन कैटेगरीज के कैंडिडेट्स को कितना रिजर्वेशन मिलता है फ्रीडम फाइटर का और इसके अलावा एक्स सर्विसमैन का, डिफेंस का, यहाँ का जो रिजर्वेशन एनसीसी कोटे का, ये reservation Uttar pradesh में या फिर बिहार में क्या दोनों में है, या फिर अगर दोनों में नहीं है तो कौन से राज्य में है, कितना परसेंट है, किस कैटेगरी की कितनी अवेलेबल रहेगी 2024 के NEET के एग्जामिनेशन के बाद जब सिलेक्शन का प्रोसेस होगा। कंप्लीट डिटेल इस छोटे से वीडियो में UP और बिहार के reservation system, reservation policy के बारे में आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट करें, अभी तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के जो अपडेट्स हैं NEET 2024 के एग्जामिनेशन प्लस Counseling को लेकर वो अपडेट्स आपको नॉन स्टॉप लगातार मिलते रहे। बात हो रही है reservation system की और सबसे पहले इस कड़ी में हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे Uttar pradesh की। और Uttar pradesh में अगर आप देखें तो जो वर्टिकल रिजर्वेशन है, वर्टिकल रिजर्वेशन का मतलब कि जो टोटल अवेलेबल सीट्स हैं, सपोज किसी कॉलेज में अगर 100 सीट है तो 100 में अगर 21% जो है वो एससी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, इसका मतलब कि 21 सीट जो है वो पर्टिकुलरली रिजर्व है एससी कैटेगरी के लिए, राइट। सो ये वर्टिकल रिजर्वेशन होता है। जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन होता है उसमें सारे कैटेगरीज के स्टूडेंट शामिल होते हैं और जो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन होता है वो बेसिकली सब कैटेगरी में होता है। सब कैटेगरी इन द सेंस कि जैसे एनसीसी हो गया, फ्रीडम फाइटर हो गया, एक सर्विसमैन हो गया, डिफेंस हो गया, राइट, और उसके अलावा पर्सन विद डिसेबिलिटी हो गया, तो ये हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में आता है। गर्ल्स का रिजर्वेशन वो भी हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में आता है UP में। सो UP में 21% जो है सीट वो अनुसूचित जाति यानी एससी कैंडिडेट्स के लिए, 2% का रिजर्वेशन एसटी कैंडिडेट के लिए है, राइट, यानी शेड्यूल ट्राइब के लिए। ओबीसी कैंडिडेट्स के लिए 27% का reservation UP में वर्टिकली और ईडब्ल्यूएस के लिए 10% का रिजर्वेशन। ये टोटल अगर आप इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये 60 हो जाता है और उसके बाद बचता है 40, यानी जो 40% सीट है वो ओपन सीट है। अब ये ओपन सीट जो है ये ऐसा नहीं है कि इसमें सिर्फ और सिर्फ जनरल कैंडिडेट ही एडमिशन लेंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये जो 40% बचा इस रिजर्वेशन के बाद, उसमें अगर ओबीसी या फिर एससी या एसटी कैंडिडेट्स के मार्क्स बहुत अच्छे होते हैं, यानी रैंक उनकी जनरल से भी अच्छी होती है, तो सीट पहले उनको मिलेगी जनरल की और जनरल के स्टूडेंट्स को बाद में मिलेगी अगर उनकी रैंक डाउन होती है, राइट। सो ये वर्टिकल रिजर्वेशन हो गया, 21% एससी, 2% एसटी के लिए और 27% जो है वो ओबीसी के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए 10%, राइट। अब इसके बाद हम लोग बात करेंगे, चार ऐसे कॉलेजेस हैं।
UP में, जिसमें कि मेडिकल कॉलेज जो कि गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज है जीएमसी, अंबेडकर नगर, कन्नौज, जालौन और सहारनपुर, ये चार ऐसे कॉलेजेस हैं जहां पर जो वर्टिकल रिजर्वेशन है, जो पॉलिसी है, ये यहाँ पर थोड़ी सी डिफरेंट है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो 62% सीट एससी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है, राइट, जिसमें कि 62 स्टेट कोटा के थ्रू और दो सीट जो है वो रिजर्व है ऑल इंडिया कोटा के थ्रू, यानी टोटल हो गया 64, यानी 64% सीट जो है वो एससी कैंडिडेट के लिए रिजर्व है इन चार ही कॉलेज में। इसके साथ साथ अगर आप एसटी की बात करेंगे तो फिर टोटल 6% सीट जो है वो रिजर्व है यहाँ इन चारों ही कॉलेज में एसटी कैंडिडेट के लिए। ओबीसी के लिए सिर्फ 15% सीट और अनरिजर्व के लिए 15% सीट यहाँ पर रिजर्व है। यानी अगर आप देखेंगे तो 62 और प्लस 64 प्लस 6 यानी 70% सीट इन चार कॉलेज में, टोटल जो 100 सीट्स हैं इनमें से 70% यानी 70 सीट रिजर्व है एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए। और उसके बाद जो 30 सीट बचती हैं जिनमें कि all India quota plus state quota के स्टूडेंट्स आते हैं, यानी 15-15% दोनों ही ओबीसी और जनरल में, यानी ओपन सीट जो है उसमें टोटल 30% का रिजर्वेशन है। यानी टोटल 100 सीट में से ये सीट मैट्रिक्स अभी आप यहाँ पर जो reservation system का है ये ऑफिशियल ब्रोशर से लिया गया है UP की काउंसलिंग को, वो आप देख रहे हैं, राइट। सो ये जो चार कॉलेजेस हैं कौन कौन से, जीएमसी अंबेडकर नगर, जीएमसी कन्नौज, जीएमसी जालौन और सहारनपुर, ये चार कॉलेज में reservation system डिफरेंट है। यहाँ पर एससी और एसटी के लिए रिजर्वेशन ज्यादा है, राइट, यानी 70% सीट जो है वो एससी एसटी के लिए इस कॉलेज में, इन चारों ही कॉलेज में रिजर्व है। अब इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की। फ्रीडम फाइटर, एक्स सर्विसमैन और उसके अलावा पीडब्ल्यूडी प्लस गर्ल्स और एनसीसी, ये जो चार पांच कैटेगरी है ये UP में रिजर्वेशन इनका है। फ्रीडम फाइटर का रिजर्वेशन बिहार में नहीं है, एक्स सर्विसमैन का रिजर्वेशन बिहार में नहीं है, राइट, पीडब्ल्यूडी का है वहां पर, गर्ल्स का रिजर्वेशन 33% का है, वो हम नेक्स्ट फर्दर इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। एनसीसी का रिजर्वेशन बिहार में नहीं है लेकिन UP में है। सो एनसीसी के लिए बी ग्रेड का सर्टिफिकेट, सी सर्टिफिकेट चाहिए, बी ग्रेड के साथ 1% की सीट रिजर्व है। महिला अभ्यर्थी यानी गर्ल्स कैंडिडेट के लिए 20% का रिजर्वेशन, लेकिन ये 20% हॉरिजॉन्टल है। इन 20% में जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी सारे ही कैंडिडेट्स आते हैं। पीडब्ल्यूडी के लिए 5% और जो एक्स सर्विसमैन है उनके लिए आ, उनके वार्ड्स के लिए 2% की सीट रिजर्व है और साथ ही साथ फ्रीडम फाइटर के लिए 2% का रिजर्वेशन UP में जो है वो हॉरिजॉन्टल reservation system के थ्रू रिजर्व है, राइट। सो ये बात हो गई UP की कि टोटल क्या रिजर्वेशन है, कौन कौन से reservation system का बेनिफिट यहाँ पर मिल सकता है। अब हम बात करें जो बिहार का रिजर्वेशन है सिस्टम, उसके पहले, लेकिन उसकी पॉलिसी के पहले हम आपसे एक चीज डिस्कस करना चाहेंगे कि 2022 और 2023।
इन दोनों ही ईयर का कट ऑफ अगर आपको देखना है, Medica Wing डॉट कॉम की ऑफिशियल वेबसाइट पर विजिट करना है और यहाँ पर जब आप जाएंगे तो NEET प्रेडिक्टर का एक टैब मिलता है। आप यहाँ पर जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रैंक प्रेडिक्टर है। रैंक प्रेडिक्टर में आप कोई भी मार्क्स इंटर करके आप ये जान सकते हैं कि आपकी रैंक किस रैंक के बीच में हो सकती है, राइट, 2024 में, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है। आप अगर 2023, 2022 का जो ऑफिशियल कट ऑफ था, किस राउंड में, किस रैंक पर, किस कॉलेज में, किस कैटेगरी के स्टूडेंट का एडमिशन हुआ, वो कंप्लीट डिटेल अगर आप दो साल के कट ऑफ देखना चाहते हो तो आपको एक टैब मिलेगा वेबसाइट पर, वहां पर आपको विजिट करना है, view college wise cut off, NEET UG cut off viewer, college and category wise cut off, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। और जैसे आप क्लिक करेंगे एक छोटा सा फॉर्म ओपन होके आता है जिसे आपको फिल करना है। यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है ईयर और उसके अलावा जो कोर्स है वो सेलेक्ट करना है। सपोज MBBS सेलेक्ट करते हैं और उसके अलावा गवर्नमेंट, प्राइवेट या सेंट्रल यूनिवर्सिटीज जो भी कॉलेज का आप कट ऑफ देखना चाहते हैं, गवर्नमेंट आपने सेलेक्ट किया और उसके बाद आप यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं Uttar Pradesh सपोज, और Uttar Pradesh में अगर आप state quota या फिर ऑल इंडिया कोटा किसमें आप देखना चाहते हैं, ऑल इंडिया कोटा में आपने सेलेक्ट किया। उसके बाद आपको कॉलेज सेलेक्ट करना है, कोई एक कॉलेज आप सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी कैटेगरी सेलेक्ट करनी है। आप उसके बाद व्यू कट ऑफ पर जाकर इसको देख सकते हैं। आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा, उसके लिए ओटीपी आएगा, ओटीपी के थ्रू आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं वन टाइम। और ये जो कट ऑफ व्यूअर है इसमें दोनों साल का यानी 2022 का 2023 का ये कट ऑफ आप डाउनलोड कर सकते हैं पीडीएफ में। प्रिंट रिजल्ट का एक ऑप्शन है, यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ तीन कॉलेज का आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे सकते हैं, यानी तीन कॉलेज का चेक करने के लिए या तीन बार सर्च करने के लिए आपको कोई भी अमाउंट पे नहीं करना। हाँ, उसके बाद अगर आप कंप्लीट एक्सेस चाहते हैं किसी भी कॉलेज का किसी भी कोर्स का राउंड वाइज दोनों ही ईयर का कट ऑफ अगर आप देखना चाहते हैं तो फिर आपको मिनिमम सब्सक्रिप्शन बहुत ही नॉमिनल कॉस्ट पे 199 पे करने पर ही आपको 15 डेज का कंप्लीट एक्सेस मिल जाता है। बात करेंगे बिहार के reservation system की। बिहार की जो reservation policy है वहां पर कैसे क्या पॉलिसी लागू होती है, तो उसके लिए एक सीट मैट्रिक्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं। बिहार के 2023 की जो ऑफिशियल सीट मैट्रिक्स है राउंड वन की, वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। यहाँ पर हम एक कॉलेज का एग्जांपल ले रहे हैं आईजीआईएमएस पटना, क्योंकि यहाँ पर हंड्रेड एक सौ दो सीट टोटल अवेलेबल थी, जो कि ऑल इंडिया कोटा प्लस जो सेंट्रल पूल कोटा, कोटा होता है उसको हटाने के बाद जो एक सौ दो सीट बची, राइट। और इसी तरह जीएमसी बेतिया में भी एक सौ दो सीट टोटल बची थी और ये इस पर ही हम कैलकुलेशन कर रहे हैं, राइट। तो ओपन सीट यानी अनरिजर्व सीट जो है, ओपन सीट वो टोटल 68 और फीमेल सीट यहाँ पर 34, तो दोनों ही मिला के टोटल हो जाती है 102। अब यहाँ पर अगर हम अनरिजर्व सीट्स की बात करें कि जहां पर बॉयज और गर्ल्स यानी मेल और फीमेल दोनों एडमिशन ले सकते हैं, 27% का रिजर्वेशन है, राइट। और उसके अलावा जो फीमेल अनरिजर्व है वो है 14% का एससी में, एससी बॉयज के लिए, या फिर अगर गर्ल्स के कैंडिडेट के मार्क्स अगर अच्छे हैं तो भी वो यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। लेकिन ये जो फीमेल जहां पर भी एफ लिखा हुआ आपको दिख रहा है, ये एफ यानी फीमेल, इन फीमेल की सीट पर बॉयज यानी मेल कैंडिडेट एडमिशन नहीं ले सकते। लेकिन जो जहां पर एफ नहीं लिखा है यानी ये ओपन सीट है, अनरिजर्व सीट है, यहाँ पर फीमेल कैंडिडेट एडमिशन ले सकती हैं अगर उनके मार्क्स अच्छे आते हैं तो, राइट। सो एससी में बॉयज और गर्ल्स दोनों के लिए अगर हम बात करें कि ओपन सीट जो है वो एससी के लिए 11% का, 5% का फीमेल का रिजर्वेशन, एसटी 0। यहाँ पर अगर हम देखें तो गर्ल्स के लिए सिर्फ एक सीट रिजर्व है इस कॉलेज में। सो अगर हम ओवरऑल बात करें कि सारे कॉलेजेस का मिला के तो 1% का एसटी का रिजर्वेशन फीमेल में और 1% का एसटी का रिजर्वेशन ओपन में है डिफरेंट कॉलेजेस को, सारे कॉलेजेस को मिला के। ईबीसी कई अगर हम बात करें तो ईबीसी यानी एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस 13% का रिजर्वेशन, फीमेल ईबीसी में 6% का, ओबीसी यानी बीसी बैकवर्ड क्लासेस का 8% का रिजर्वेशन, फीमेल बीसी कैंडिडेट 4% का रिजर्वेशन, आरसीजी यानी रिजर्व कैटेगरी फॉर गर्ल्स यहाँ पर 3% का रिजर्वेशन और ईडब्ल्यूएस की वहीं पर हम बात करें तो ईडब्ल्यूएस के लिए 7% का रिजर्वेशन, फीमेल ईडब्ल्यूएस के लिए 3% का, टोटल मिला के 10% का। और यहाँ पर डीक्यू यानी डिसेबिलिटी कोटा, जिसे कि आप बोल सकते हैं कि पीडब्ल्यूडी यानी पर्सन विद डिसेबिलिटी, जिन्हें कि आप फिजिकली हैंडीकैप्ड भी बोलते हैं, 5% का रिजर्वेशन वहां पर हॉरिजॉन्टली है डिफरेंट कॉलेजेस में, राइट। सो किसी कॉलेज में 5 सीट, किसी में 8 और किसी में 6 सीट अवेलेबल है, किसी में 4 और 3 सीट अवेलेबल है डिफरेंट गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस में बिहार में। अब बिहार में फ्रीडम फाइटर, एनसीसी और इसके अलावा अगर आप बात करेंगे एक्स सर्विसमैन या फिर डिफेंस, इन कैटेगरी का रिजर्वेशन बिहार के कॉलेजेस में नहीं है, right. So NCC, freedom fighter और एक्स सर्विसमैन, ये जो रिजर्वेशन है वो UP में है लेकिन बिहार में नहीं। तो दोनों ही स्टेट का जो reservation system है वो हमने आप लोगों के साथ डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश, इन दो स्टेट में क्या है reservation policy, कौन से कैंडिडेट को रिजर्वेशन मिलता है, कितनी सीट अवेलेबल होगी और 2024 में क्या रहेगा cut off, उसके बारे में भी बताएंगे कंप्लीट डिटेल, कैसे आपको चेक करना है वो भी बताएंगे नेक्स्ट के वीडियो में। आप Medica Wing के साथ बने रहिए। चैनल पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि फ्यूचर के अपडेट्स मिले। साथ ही साथ कोई क्वेश्चन होता है, कुछ पूछना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स से कमेंट कीजिए या फिर स्क्रीन पर जो नंबर शो रहा है इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। Stay tuned with us. Thank you for watching Medica Wing. Thanks a lot.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Medica Wing को और करें अपने NEET counseling का सपना साकार। Download the app now.